मेरे साथ इस समय संतोख सिंह गिल, जो कि shehnaaz Gill के पिता हैं, वो मौजूद हैं। उनसे बातचीत करेंगे क्या सारा मामला है, कब की कॉल है और इसमें अभी तक क्या क्या हुआ है, उसके बारे में बातचीत करते हैं। नमस्कार जी।
नमस्कार सर।
सर, क्या मैटर है सारा जो आपको कॉल करने वाला व्यक्ति है, कहाँ से है या फिर कब की कॉल है और क्या उस कॉल में बातचीत हुई है?
ये आठ एक की बात है। कॉल आई, उसने बोला कि मैं पाकिस्तान से बोल रहा हूँ। तो मैंने उसको बोला कि मेरे को क्यों कॉल कर रहा है? बोला कि हमें आ, पता है आपकी बेटी के पास बहुत पैसा है और हमें 50 लाख रुपए की उसने डिमांड की। वो बोला कि अगर आप, मैंने उसको बोला कि इतने पैसे तो नहीं है हमारे पास। कहता हमें पता है आपके पास कितना पैसा है और नहीं दोगे तो पहले आपके परिवार को, बेटी को मारेंगे, फिर आपको मारेंगे। जैसे हमने वो दो तीन मुहावरे उनने बताया कि इसको मारा था, इसको मारा था, वैसे ही आपको मारेंगे।
ये पहला मामला, क्योंकि पहले भी ऐसे काफ़ी सारे मामले होते रहे हैं, कहीं ना कहीं इसको सिक्योरिटी स्टंट भी कहा जाता है। इसमें अभी तक मतलब क्या सामने आया, जो आपने पुलिस कंप्लेंट भी किया होगा इसमें, उसमें कोई ना कोई इन्वेस्टिगेशन में सामने आया इसमें?
नहीं, कुछ नहीं। तकरीबन दो माह हो गए दरखास्त दी को, एप्लीकेशन दी थी, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। सिक्योरिटी तो मेरे पास पहले की है, मेरे पास ऑलरेडी दो तीन बंदे हैं। और सिक्योरिटी पर्पस की बात करें तो पंजाब में ऐसा है कि जिनको सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं है, जो ऑफिस से घर, घर से ऑफिस जाते हैं, उनको इन्होंने पायलट कमांडो दे रखी है। और जिनको ज़रूरत है, और मेरे जैसे को, जैसे मेरे पर अभी अभी तक 2019 से लेकर अभी तक मेरे छः हमले हो चुके हैं मेरे पे, दो बार गोली भी चली है, ठीक है। और जिसको ज़रूरत है उसको तो प्रशासन सिक्योरिटी देता नहीं है, और जिसको नहीं ज़रूरत है उसको तो कमांडो, पायलट और काफ़ी कुछ दे देते हैं।
अभी ये जो सिक्योरिटी आपके पास में जो कॉल थी वो तो धमकी भरी थी कि ठीक है मारेंगे, या जो भी उन्होंने बोला एक बार थोड़ा एक्सप्लेन कर देंगे आप तो क्लियर हो जाएगा।
नहीं, उन्होंने बोला कि अगर आप आ, हमें 50 लाख रुपया दे दो, नहीं दोगे तो आपके परिवार को मारेंगे, फिर आपको मारेंगे। तो आ, ये पहला मामला तो कोई है नहीं, लेकिन पुलिस को चाहिए था, अभी तक देखो कोई गिरफ्तारी नहीं, कुछ नहीं। उनको चाहिए था, जैसे वो बोल रहे थे कि मीडिया में मत देना, ठीक है, लेकिन मैंने वेट किया।
किसने बोला ये?
ये इधर एसएचओ थे ब्यास में, सतनाम सिंह, उन्होंने बोला था कि आप ये मीडिया में मत लेके आना। लेकिन देखिए, आप एफआईआर नहीं कर रहे, आप किसी की गिरफ्तारी नहीं कर रहे, आप आराम से बैठे हो, तो फिर मैं तो आ, मीडिया को दूंगा ना, तो इसलिए आज आपको दिया।
अभी जो अभी तक का जो आपका कंप्लेंट था जो आपकी तरफ से पुलिस को दिया गया, उसमें कोई प्रशासन की तरफ से, पुलिस प्रशासन की तरफ से आपको कोई जवाब मिल पाया अभी तक? दो महीने हो गए।
नहीं, मैं तकरीबन आप खुद जाके एसएसपी अमृतसर देहाती सतेंद्र पाल जी हैं, उनको मैं जाके पर्सनल छः बार मिल चुका हूँ। और उनकी तरफ से यही होता है, आ रहा है, कॉल रिकॉर्डिंग आ रही है, हम ट्रेस कर रहे हैं, बस दो महीने हो गए यही बात हो रही है और हुआ कुछ भी नहीं। सिक्योरिटी बढ़ाने बढ़ानी तो अलग की बात है, इन्होंने मेरी सिक्योरिटी और कम कर दी। ये क्या चाहते हैं, जैसे सिद्धू मूसेवाले के साथ हुआ, उसको पता था कि उसको है वो थ्रेट है, उन्होंने उसकी सिक्योरिटी कम करके उसको मरवा दिया। कहीं ऐसा तो नहीं चाहते ये मेरे साथ?
अभी क्या मांग करते हो आप पुलिस प्रशासन से इसको लेकर?
मैं यही मांग करता हूँ कि देखिए कितनी दफ़ा हुआ, हमने एक बार मेरे साथ सिक्योरिटी थी, मैं गाड़ी में जा रहा था और दो व्यक्ति मेरी सिक्योरिटी ने उनको चेक किया शक शक के दौर पे, और उनके पास एक पिस्टल, छह रौंद और बाइक भी चोरी की थी। वो हम मेरी सिक्योरिटी ने खुद पकड़ के पुलिस के हवाले की है और वो माना भी कि हमने आपके ऊपर फायरिंग करनी थी, पुलिस ने कुछ नहीं किया। तो
अभी करंट में सिचुएशन जो है वो क्या डिमांड है आपकी पुलिस प्रशासन से? वो, वो
मैं यही चाहता हूँ, अगर मेरे तक मेरी बात होती जैसे पहले होती रही है तो मैं इतना नहीं भड़कता, लेकिन अभी बात है परिवार की, क्योंकि परिवार को धमकी दे रहे हैं। परिवार को अगर मेरे परिवार को कोई भी नुकसान हुआ, चलो अपनी बात तो मैं छोड़ता हूँ और फिर मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। इसका जिम्मेवार प्रशासन और सरकार होगी, पंजाब सरकार।
ठीक है। तो कह सकते हैं कि shehnaaz gill के पिता संतोख सिंह गिल का कहना है कि जब से उनको धमकी मिले मिली है, उनकी तरफ से पुलिस को कंप्लेंट जो है वो भी दी गई थी, लेकिन करीब दो महीने बीत जाने के बाद भी इस मामले में अभी तक पुलिस की तरफ से एफआईआर दर्ज नहीं की गई है या फिर किसी व्यक्ति को इस जांच में पकड़ा नहीं गया है। तो उनकी डिमांड है कि जल्द से जल्द इस मामले में कार्रवाई हो। News18 punjab के लिए गुरदर्शन सिंह ब्यास।